पूरे देश में किसान अंदोलन कर रहा है 16 तारीक को पूरे देश भर में किसान अंदोलन का एक नया रूप आपको देखने को मिलेगा भारत कृषी प्रधान देश है और हमारे हां किसानों की पूजा होती है लेकिन इस केंदरी सरकार में जो नरेंदर मोदी जी के नेतरित्य में चलती है पिछले काफी दिनों से तीन ऐसे काले कानून किसानों के विरुद लाया है जो किसान और उनकी खेती को बरबात कर रेंगे उसी कानून को खत्म करने के लिए देश बर में अंदोलन हो रहा है हम कांग्रेस के प्लेटफॉर्म से मांग करते हैं कि सरकार ततकाल प्रभाव से लागू ये तीनों काले कानून को वापस ले और साथ ही साथ अभी जो दो तीन दिनों के अंदर इस देश में डीजल और पिट्रोल के दाम बढ़े हैं उसे ततकाल वापस लेना चाहिए केंदर शरकार को सर्म आनी चाहिए कि आठ महीने से लगातार लागडाउन में किसानों की गरीबों की छोटे दुकानदारों की जो इनकम है जो कमाई है वो तवा हो चुकी है ऐसे में सासन को मदद करने के बजाए सासन जो है उनके उपर अन्याय कर रहा है मैं मांग करता हूँ कि ततकाल प्रभाव से बढ़े हुए फ्यूल के रेट घटाए जाएं और केंदर सरकार द्वारा जबरन लादे गए तीनों काले कानून को रद किया जाए